नमस्का दोस्तों आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है इसलिए खास होने वाला है पहले बात तो सब लोग दिवाली celebrate करते हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन दिवाली के दिन दिवाली की रात कुछ ऐसी चीजे नहीं करनी चाहिए लोग करते हैं वो आमें समझना है औ उस मंत्र को अगर खास करके दिवाली के दिन जपोगी तो कुंडलेनी रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आपको हुई है समस्या हुई है वो सॉल्व हो जाईगी इसलिए बने रहें इमांदरी से लाश तक सबसे पहले जानते हैं दिपावली का विज्ञान क्या है दिखिए द होता है बहुत सरे बैक्टेरिया और जस पनवते हैं लोग भी ज्ञाद से ज्ञाद पर बीमात रहते हैं तो कहता है कि दिपावली के दिन जब हम त الي का दिया जलते है या घी का दिया जलते हैं तो चक्त रहें उसने जो के मिकल रिलीज होता है उससे वैडिग बहुत कषिय अगर ज्यादा से ज्यादा संख्या में दिया जलाते हैं तो उसका इफेक्ट बहुत ज्यादा मल्टीप्लाय हो जाता है और दिपावली की एक रात ही काफी है पुड़े वातावर्ण को सुत करने ले क्लीन करने के लिए बार से तो हम साफसफाई करते ही हैं अच्छी वाते क पढ़ जाती है दूसरी बात जो दिया जलाते है उसकर जो लग है जो है हर किसी के चारो तरब जो एक magnetic field है हम सब के चारो तरबirs फील्ड है विज्यान कहता है उसके साथ गो इंटरफेर करता है कौन। हैंटरफेर करता है फिर क्या होता है electromagnetic webs हमारे skin के उपर react करते हैं फिर क्या होता है हमारे blood cells activated हो जाती है फिर हमारी immunity instantly बढ़ जाती है अचानक बढ़ जाती है और इसी कारण से आपने अनुभव किया होगा दिवाली के दिन खासकत के रात के समय संध्या के समय में सबसे जादा आपको energy का अनुभव होगा इस तरह की energy का अनुभव बाकी दिन में नहीं होता है क्योंकि वातावरण में ही इतनी energy फैल जाती है तो आपको भी मैसूस होने लग जाता है अब एक गलती नहीं करना है असुद आहार नहीं करना है तामसिक आहार नहीं करना है चितना हो सके मैं तो बोलता हूं 100% आप ये संकल्ब कर लीजिए कि दिपावली के दिन आप सुद्ध सात्विक आहार ही करेंगे नसा में या बेविचार में मत पढ़िए अगर पति-पत्नी हैं भी तो भी दिपावली के दिन गलत व्यभार बिल्कुल भी ना करें कोई अगर सिंगल है तो दिपावली के दिन कुछ भी गलत ना देखें या अपनी उर्जा को अपनी सक्ति को नास ना करें अर्थात ब्रहमचेरे का नास ना करें क्यों ऐसा बोल रहा हूँ, एक तो आप suitable हो, energy को receive करने के लिए, या आपको शरीर में energy बन रही है उस दिन, immunity बढ़ रही है, और फिर आप उपर से अपने मानसिक और सारिरिक सक्ति को drain out करोगे, तो आप कहीं न कहीं अपना नुक्सान ही कर रहे हो, सबसे important बात, दिपावली के दिन cosmic energy बरस रही होती है, और आपका जो सरीर है उसके लिए पूरा suitable रहता है उस दिन, उसको receive करने के लिए, positive energy को receive करने के लिए, ऐसा मौका हर बार नहीं मिलता है, इसलिए बहुत सरे ऐसे व्यापारी लोग उनको पता नहीं है, व्यापार में उ लोग जागरण इसलिए करते हैं कि ऐसा माना जाता है कि दिपावली की रात, साक्षात, धन की देवी, माता, लच्मी विराजमान रहती है, केवल जगने से नहीं होता है, अगर आप एक काम करेंगे तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए, सबके लिए अच्छा होगा, ज किसी भी इस्टे देव को आप मानते हों, किसी भी इस्टे देवी को आप मानते हों, किसी को भी मानते हों, उनका कोई फेवरेट मंत्र, जो आप जबते हों, आपको पता हो, अगर आपके पास कोई मंत्र नहीं है, तो कोई भी एक नाम आप याद कर लो, अगर मिडनाइट म मिडनाइट में अगर आप जपते हो दो घंटे तो जरूर जपो दो घंटे अगर नहीं जप सकते तो एक घंटा जरूर जपो वो भी मिडनाइट में दिवाली की रात को काल रात्री भी बोलते हैं क्यों बोलते हैं एक तो अमावस है अंधिरा है काल रात्री का मतलब समय को हम बदल सकते हैं, समय का विशिस प्रभाव रहता है, अर्थात कोई अच्छी चीज एक बार करेंगे, जैसे के मंत्र जब करेंगे, तो एक बार मंत्र जब से करोडो गुना मल्टिप्ला हो जाता है उसका इंपेक्ट, इसलिए इसको काल रात्री बोलते हैं, यानि कि समय आपको साथ दे रहा होता है, और समय आपको नगेटिविटी से बचा रहा होता है, और समय आपको अध्धात्मी ग्रूप से पावरफुल बना रहा होता है, इसलिए इस काल रात्री का फैदा उठाइए, और ज़्यादा से ज़्यादा दिवाली की रात को जब कीजिए, अगर वोन एडिक्सन बगेर आदि छोड़ना चाहते हैं दुर्विचार से बचना चाहते हैं तो आपको ओम आरेमाय नमहत जरूर चाहिए उसके अलाबा आप अपने इश्टदेव का मंत्र भी कर सकते हैं स्तोत्र पाट भी कर सकते हैं कनकधारा स्तोत्र भी पढ़ सकते हैं राम र प्रकनात ने सारा स्वत कुंडलीनी योग में सजेस्ट किया है दोस्तों इस मंत्र के बारे में किसी को अभी तक पता नहीं है आप पहली बार सुनने जा रहे हैं और सीखने जा रहे हैं इसलिए सिरियस हो जाईए जो लोग कुंडलीनी योग करते हैं बिना गुरू के करा उनके साथ कई बार कुंडली नी जो सकती है वो फस जाती है रुख जाती है या गलत तरीके से जागरत हो जाती है कई लोगों को मानसिक और सारिक प्रॉब्लम्स क्रेट हो जाती तिन भर अनकंपटेबल फील करते हैं चुजुला हाट होती रहती है ऐसा लगता है कि मेरा जीवन बेकार हो गया कई लोगों ने मुझे ये बात बताया है तो मैं आपको बता दूँ ऐसे तो आप रोज रात को सोने से पहले 108 बार इस मंत्र को जब सकते हैं अगर आप दिपावली की रात को ये मंत्र जबते हैं चाहे आप 108 बार करें या उससे जाधा करें मैं तो सजेस्ट करता हूं 10 माला जरूर कीजी क्यूंकि दिपावली के दिन मंत्र का प्रभाव बढ़ जाता है आपकी प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व हो देखते हैं आप चाहे तो उसका स्क्रीन सोट ले सकते हैं मंत्र है ओम लंपम दिव्य रूपम या धारयतू साधारा प्रसीदतू तत्र तास्चित तजा रोगा बिनश्यन्तू ज्यान रहे मंत्र में विश्वास होना भी अनिवार्य है और करने से पहले आप प्रार्थना करना प्रार्थना करना ना तमस्तक होना आप अपने इश्टिदेव को भी प्रार्थना कर सकते हो अपने गुरु को भी प्रार्थना कर सकते हो माता सरस्वती को भी प्रार्थना कर सकते हो योगी गुरक नात जी को भी याद कर सकते हो फिर उसके बाद इस मंत्र को आप वीडियो आपको पसंद आया तो जरूर इसको जादा से जादा शेर कीजिए अगर आप चाहते हैं कि ऐसे वीडियो हम और बनाएं तो अपना ओपिनियन भी कमेंड में दे सकते हैं और संकल्ब करते हैं दिपावली को बहुत ही अच्छे से सलिबरेट करेंगे और अपने स्चान्तिं अची रेन दिगेच्छती विश्वासों फलदायक विश्वासों फलदायक वे जिनकी सुर्थागाद है और जिनोंने अपने मन और इंद्रियों पर नियंतरन कर लिया है वे दिव्य ज्यान प्राप्त कर लेते हैं इस दिव्य ज्यान के द्वारा वे शिग्र ही कभी ना समाप्त होने वाली परमसांति को प्राप्त कर लेते हैं इस दिव्य ज्ञान के द्वारा वे शिग्र ही कभी ना समाप्त होने वाली परम सांती को प्राप्त कर लेते हैं सा प्राप्त कर ले हुआशं साँ कर दो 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 झाल झाल झाल